अस्सलाम वालेकुम dear friends, I am Naveed Ahmed from channel Naveed Electro Official. और बेटा आज जो हमारा टॉपिक है वो है जी Half Wave Rectifier। जैसा कि हमें मालूम है rectifier एक ऐसा सर्किट होता है जो कि एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में कन्वर्ट करता है। और हमें ये भी मालूम है कि rectifier के हमारे पास दो टाइप्स हैं, एक Half Wave Rectifier होता है, एक Full Wave Rectifier होता है। फिर Full Wave Rectifier में फर्दर उसकी दो टाइप्स हैं, एक center tapped full wave rectifier होता है और दूसरा जो है वो ब्रिज rectifier कहलाता है। तो वो Full Wave Rectifier इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में मैं फिर आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। अब फ़िलहाल आज के लिए जो है ये Half Wave Rectifier है, इस पर ज़रा बात करते हैं। Half Wave Rectifier बेटा एक ऐसा rectifier circuit होता है जो कि आपको हाफ वेव की रेक्टिफिकेशन करके देता है। जैसा कि आपको बेटा सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। इस rectifier circuit में जो हम कंपोनेंट जो हम आ, मतलब कंपोनेंट यूज़ करेंगे उसमें सबसे पहले तो ट्रांसफार्मर है और ये हमारे पास एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है बेटा, ये ट्रांसफार्मर का सिंबल है। ये ट्रांसफार्मर क्या करता है, इसको जब एसी input पावर सप्लाई दी जाती है, मिसाल के तौर पर हमारे पास यहाँ पर जो वोल्टेज है वो 220 वोल्ट है, तो इसकी प्राइमरी पर, इस ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग पर जब ये 220 वोल्ट अप्लाई होते हैं तो ये स्टेप डाउन है। और हम जो अब यूज़ करेंगे प्रैक्टिकली अभी हम देख भी लेंगे, ये ट्रांसफार्मर इस 220 वोल्ट वोल्टेज को बेटा आपको 24 वोल्ट में कन्वर्ट करके देता है और यहाँ पर ये सेकेंडरी वोल्टेज आपके पास इस सेकेंडरी वाइंडिंग पर मौजूद होते हैं। इसके input पर भी एसी सप्लाई होती है और बेटा इसकी आउटपुट पर भी आपको, यानी मतलब यहाँ पर सेकेंडरी में भी आपको एसी सप्लाई मिलती है। ट्रांसफार्मर सिर्फ आपको वोल्टेज कम करके देता है, जिस तरह ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, या आपको वोल्टेज ज़्यादा करके देता है, या स्टेप अप उसे कहते हैं। बाकी एसी इसकी input होती है और एसी साइन वेव इसकी आउटपुट होती है। ठीक है बेटा, ये तो ट्रांसफार्मर हो गया, ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, सिर्फ वोल्टेज कम करने के लिए हमें लगाया हुआ है। इसके साथ जो मेन कंपोनेंट है rectifier के बेटा वो डायोड है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है ये डायोड के बेटा सिंबल है। और इस डायोड के बेटा दो आपके पास टर्मिनल होते हैं, एक को एनोड कहते हैं और दूसरे को cathode कहते हैं। तो डायोड हमने इस तरतीब तरतीब से यहाँ पर लगाया हुआ है, ठीक है। और यही डायोड आपको रेक्टिफिकेशन करके देगा, मतलब Half Wave Rectifier हो या Full Wave Rectifier हो, तो इसमें जो मेन कंपोनेंट आपके पास होता है जो कि रेक्टिफिकेशन का अमल करता है वो डायोड होता है। और इसको फिर आप मुख्तलिफ तरीक़ों से लगाते हैं और आप अपनी मर्ज़ी की जो है वो रेक्टिफिकेशन हासिल कर सकते हैं। फिर इसके अलावा जो output voltage हम लेंगे बेटा, उसके लिए हम यहाँ पर एक रजिस्टर लगा लेते हैं। आप एलईडी भी लगा लगा सकते हैं, कोई लोड लगा सकते हैं। हम यहाँ पर जो है प्रैक्टिकली हम यहाँ पर क्या लगाएंगे, एक रजिस्टर लगाएंगे, तकरीबन वन किलो ओम की वो रजिस्टर होगी। और इस रजिस्टर को हम क्या कहते हैं बेटा, इसको हम लोड रजिस्टर कहते हैं। तो देखते हैं कि ये rectifier किस तरह काम करता है। बेटा हमें मालूम है कि जब कभी इस एसी साइन वेव का पॉजिटिव हाफ साइकिल आता है तो पॉजिटिव हाफ साइकिल के दौरान क्या हो जाता है कि यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग है, यहाँ पर आपको पॉजिटिव सिग्नल मिलता है और यहाँ पर जो है फिर आपको क्या मिलता है, नेगेटिव सिग्नल मिलता है। यानी ये साइड जो है ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग की ये वाली जो साइड है ये मोर पॉजिटिव होती है देन दिस साइड, ठीक है। जब यहाँ पर आपको पॉजिटिव सिग्नल मिलता है तो ये पॉजिटिव वोल्टेज जब डायोड के एनोड पर यहाँ पर मौसूल होती है तो बेटा हमें पता है कि डायोड का एनोड हमेशा के लिए हम पॉजिटिव साइड के साथ लगाते हैं बैटरी के, और कैथोड हम नेगेटिव साइड के साथ लगाते हैं, क्योंकि यहाँ पर एनोड पर आपको होल्स मिलते हैं। डायोड की अगर आप इंटरनल कंस्ट्रक्शन देख लें तो ये पी साइड होता है डायोड का, ये एन साइड होता है। तो एनोड जो पी साइड है वो हमेशा के लिए हम पॉजिटिव टर्मिनल के साथ लगाते हैं सप्लाई के साथ, और कैथोड को हम नेगेटिव सप्लाई के साथ लगाते हैं। तो देखें यहाँ कैथोड जो है वो नेगेटिव के साथ कनेक्टेड है और एनोड जो है वो पॉजिटिव के साथ कनेक्टेड है। तो इस कन्फिग्रेशन को हम कहते हैं कि डायोड जो है बेटा ये क्या हो चुका है, ये फॉरवर्ड बायस हो चुका है। क्या हो चुका है, फॉरवर्ड बायस हो चुका है। तो फॉरवर्ड बायस होने के साथ क्या होता है कि ये डायोड कंडक्शन शुरू करता है और इस पूरे हाफ साइकिल में, यानी इस पूरे पॉजिटिव हाफ साइकिल में बेटा ये जो है डायोड कंडक्शन करता है और आपको जो है आउटपुट पर यही पॉजिटिव हाफ साइकिल जो है यहाँ पर मिल जाती है। ठीक है बेटा, ये तो पॉजिटिव हाफ साइकिल की बात हो गई। इसके बाद जब नेगेटिव हाफ साइकिल आता है तो क्या होता है कि हमारे पास जो ट्रांसफार्मर की जो सेकेंडरी वाइंडिंग है इसकी आउटपुट पर आपको यहाँ पर नेगेटिव वोल्टेज मिलते हैं क्योंकि नेगेटिव हाफ साइकिल आ गया है, और यहाँ पर बेटा फिर आपको पॉजिटिव वोल्टेज मिलते हैं। मतलब यहाँ की जो ये साइड है ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग की ये जो साइड है ये मोर नेगेटिव हो जाती है इस साइड से, तो ये साइड नेगेटिव और ये पॉजिटिव। अब अगर आप देखें तो इस डायोड का, इसके साथ आप लिख लें ये डायोड डायोड है, इस डायोड का जो एनोड है बेटा ये पावर सप्लाई की जो है वो नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट हो जाता है एनोड, और कैथोड जो है वो पावर सप्लाई के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट हो जाता है। तो इस किस्म की जो हमारे पास बायासिंग हो जाती है डायोड की, तो बेटा इसको कहते हैं रिवर्स बायास। और हमें यह पता है कि डायोड रिवर्स बायास में इस तरह काम करता है जिस तरह के एक ओपन स्विच होता है। मतलब ये इस तरह हो गया कि ये डायोड बिल्कुल ये ओपन है और ये सर्किट यहाँ से ब्रेक है, क्योंकि ये डायोड जो है ये रिवर्स बायस में बेटा कंडक्शन नहीं करता। जब कंडक्शन नहीं करता तो यहाँ से जो हाफ वेव है ये वाली जो नेगेटिव हाफ साइकिल है ये बेटा फिर आपको यहाँ पर आउटपुट पर नहीं मिलती। तो ये डॉटेड लाइन से मैंने ये शो किया हुआ है कि ये नेगेटिव साइकिल जो है ये स्किप हो जाती है, ये आपको आउटपुट पर नहीं मिलती। इसके बाद जब पावर सप्लाई से यहाँ पर आपको पॉजिटिव हाफ साइकिल दोबारा आ जाती है तो ये साइड दोबारा पॉजिटिव हो जाती है, ठीक है, यहाँ पर ये पॉजिटिव हो जाती है और नीचे जो है ये साइड बेटा ये नेगेटिव हो जाती है। तो आपको फिर उसके बाद अगला जो पॉजिटिव हाफ साइकिल है वो यहाँ पर मिल जाता है और ये सिलसिला जारी रहता है जब तक इस डायोड को जो है पावर सप्लाई मिलती रहती है। तो अगर आप इस इनपुट और आउटपुट जो वेवफॉर्म से बेटा इन दोनों की ज़रा आप कंपैरिजन करें तो देखें ज़रा, आपने तो डायोड को फुल हाफ जो साइकिल है वो दिया है, यानी उसमें पॉजिटिव नेगेटिव दोनों किस्म की जो है अल्टरनेशन मौजूद है, लेकिन आउटपुट साइड पर आपको सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव हाफ साइकिल्स मिल रहे हैं, जबकि नेगेटिव मुकम्मल तौर पर क्लिप हो रहे हैं, वो ख़त्म हो रहे हैं। तो इस किस्म के अमल को हम रेक्टिफिकेशन कहते हैं और चूँकि ये आपको हाफ वेव्स मिल रही हैं तो इस किस्म की जो रेक्टिफिकेशन है ये Half Wave Rectification कहलाती है और इस सर्किट को हम Half Wave Rectifier कहते हैं। ठीक है बेटा, अब Bread Board पर इसको बनाने की कोशिश करते हैं और फिर सी आर ओ पर इन दोनों किस्म की वेव फॉर्म्स को इनपुट और आउटपुट को देखते हैं। अच्छा जी बेटा, जिस तरह आपने सर्किट डायग्राम में सीखा है कि Half Wave Rectifier को किस तरह कनेक्ट करना है, तो उसी सर्किट डायग्राम के मुताबिक मैं ज़रा अब इस डायोड और रजिस्टर को लगाने वाला हूँ। Bread Board पर इस सर्किट में बनाने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपने बेटा इस Bread Board की सीखना है कि इस पर कनेक्शंस किस तरह बनाने हैं। आ, इस Bread Board पर बेटा मैं एक वीडियो बना भी चुका हूँ, इसके अलावा भी सी आर ओ की भी हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो Bread Board पर, सी आर ओ पर और इसके अलावा मुख्तलिफ मीटर्स पर मैंने वीडियोस बनाई हैं। उन सारी वीडियोस की जो लिंक्स हैं मैं अभी आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ इस वीडियो की, तो वहाँ से आप पहले सी आर ओ को, Bread Board को और मीटर्स वगैरह को बेटा ये सीख लें, तो इंशाल्लाह फिर ये जो सर्किट्स हैं आपको बहुत आसानी से समझ आएंगी। तो बेटा उसी डायग्राम के मुताबिक मैं ज़रा सबसे पहले यहाँ पर डायोड को कनेक्ट कर देता हूँ। ठीक है, देखें ज़रा थोड़ी सी एहतियात के साथ अपने ये लगाना है। ठीक है जी, एक टर्मिनल यहाँ पर मैं कनेक्ट कर देता हूँ और दूसरा टर्मिनल डायोड का जो है वो मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ। ठीक है जी, ये डायोड बेटा यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। ठीक है, इसके अगर आप देखें यहाँ पर एनोड जो है वो इस साइड पर आ गया है, एनोड इस साइड पर है लेफ़्ट साइड पर, और कैथोड जो है बेटा वो यहाँ राइट साइड पर मौजूद है। सर्किट डायग्राम के मुताबिक इसके साथ मैंने एक रजिस्टर लगानी है जो कि एक लोड रजिस्टर है। तो लोड रजिस्टर देखें, आपको मैंने बताया है Bread Board में, Bread Board की वीडियो देखनी पड़ेगी यहाँ कि यहाँ पर देखें ज़रा, जैसा कि आपको पता है कि Bread Board में ये जो लाइंस है बेटा, ये सारे के सारे ये लाइंस ये वर्टिकली कनेक्ट होती हैं। अब मैं अगर इस रजिस्टर को इस डायोड के साथ यहाँ पर कनेक्ट करना चाहूँ तो वर्टिकली इसी लाइन में किसी भी स्लॉट में यहाँ पर आप इस डायोड की एक जो लेग है वो इंसर्ट कर लें और दूसरी लेग जो है वो यहाँ पर किसी दूसरे स्लॉट में इंसर्ट कर लें, लेकिन ख्याल रखें कि ये शॉर्ट ना हो जाए, मतलब इसी वर्टिकल लाइन में फिर अपने दूसरी लेग को इंसर्ट नहीं करना। ठीक है बेटा, ये सिंपल सा आपके पास Half Wave Rectifier का ये सर्किट है, सर्किट आपने बना लिया। ठीक है, अब हम ज़रा कोशिश करेंगे कि इसको सप्लाईज दें और इनपुट आउटपुट सप्लाई फिर हम चेक करेंगे, वो सी आर ओ पर भी चेक करेंगे। तो वो ज़रा आप देखते हैं कि यहाँ पर हम इनपुट सप्लाई किस तरह देंगे और इससे जो आउटपुट वेवफॉर्म है rectifier की वो फिर किस तरह देखेंगे। ठीक है बेटा, अच्छा बेटा, अब Half Wave Rectifier के लिए हमें एक एसी पावर सप्लाई भी चाहिए होगी। आप सामने देख सकते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हमारे पास पड़ा हुआ है। बेटा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का मतलब यह है कि ये 220 वोल्ट आपके पास एसी जो वापडा की लाइन है वहाँ से आ रही है, तो ये 220 वोल्ट एसी जो है यहाँ पर स्टेप डाउन होकर बेटा आपको 24 वोल्ट दे रही है और 24 वोल्ट भी फिर Center Tapped है, तो यहाँ पर भी 12 वोल्ट आपको मिल रहे हैं और यहाँ पर भी 12 वोल्ट आपको मिल रहे हैं। यानी आप अपने सर्किट के लिए यहाँ से 24 वोल्ट या 12 वोल्ट, मैंने यहाँ से 12 पर अपनी आउटपुट ली है, ठीक है। यहाँ से 12 ट्रांसफार्मर से जो है 12 वोल्ट की आउटपुट लेने के बाद यही 12 वोल्ट बेटा मैं यहाँ पर अपने सर्किट में जो मैंने यहाँ पर Half Wave Rectifier बनाया है इसी की input पर यहाँ अप्लाई करूँगा। सर्किट के साथ input सप्लाई कनेक्ट करने के बाद बेटा अब हमारा जो नेक्स्ट टास्क होगा वो इसकी आउटपुट वेवफॉर्म को चेक करना है। और बेटा आउटपुट वेवफॉर्म के लिए हमेशा हम सीआरओ को यूज़ करते हैं, जिस तरह के आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है ये एक सीआरओ है। मैं चाहता हूं कि इस सर्किट की मैं input सप्लाई और जो आउटपुट वेवफॉर्म है उन दोनों की जो वेव्स हैं, वेवफॉर्म्स हैं, वो मैं यहाँ पर चेक कर सकूँ। तो इस वजह से जो यहाँ पर मैंने सिलेक्शन की है बेटा वो मैंने डुअल पर की है, यानी एट अ टाइम आप इस सीआरओ की जो दोनों प्रॉब्स हैं इन दोनों को इस्तेमाल करके यहाँ पर दो किस्म की जो है वो वेवफॉर्म्स चेक कर सकते हैं। इसी फीचर का फ़ायदा उठाते हुए मैं यहाँ पर इस Half Wave Rectifier के बेटा इसकी मैं input भी चेक करूँगा कि आया इसकी input पर एसी सप्लाई आ रही है कि नहीं, और इसकी आउटपुट पर मैं वो half wave rectified output check करूँगा कि किस तरह ये rectifier जो है ये रेक्टिफिकेशन का अमल सर अंजाम देता है। तो इसके लिए बेटा मैंने तो इस तरह किया है, यहाँ पर जो सप्लाई मैंने लगाई हुई है 12 वोल्ट की जो सप्लाई मैंने लगाई हुई है वो सप्लाई तो मैं ऑलरेडी यहाँ पर कनेक्ट कर चुका हूँ, ठीक है। ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये उसका नेगेटिव टर्मिनल है। इसी सप्लाई की जो दो टर्मिनल्स हैं बेटा ये कनेक्ट करने के बाद input के साथ इसी सप्लाई को मैंने फिर सीआरओ की जो चैनल वन की जो प्रॉब है बेटा उसके साथ भी मैंने इस सप्लाई को कनेक्ट किया हुआ है ताकि मैं उसकी जो वेवफॉर्म है यहाँ पर सीआरओ पर देख सकूं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आउटपुट वेवफॉर्म को किस तरह चेक करेंगे। तो बेटा याद रखें आउटपुट वेवफॉर्म हमेशा के लिए हम यहाँ पर जो ये लोड रजिस्टर लगा हुआ है बेटा इसके अक्रॉस हमने वोल्टेज को चेक करना होता है। तो आउटपुट वेवफॉर्म के लिए अब सीआरओ की जो सेकंड नंबर प्रॉब है बेटा तो इसको यहाँ पर कनेक्ट कर दें। अब input और आउटपुट दोनों हमने सीआरओ को जो है वो दे दी है। हम input की वेवफॉर्म भी चेक कर सकते हैं सीआरओ पर और आउटपुट की जो वेवफॉर्म है बेटा वो भी सीआरओ पर हम चेक कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि सीआरओ पर अब हमारे पास दोनों वेवफॉर्म्स की क्या पोजीशन आ रही है। अच्छा बेटा, जिस तरह के आप सीआरओ पर देख सकते हैं आपके पास दो रेफरेंस लेवल्स दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आपने जो सिलेक्शन की है वो डुअल चैनल पर की है और फिर यहाँ पर चैनल वन की जो आपने सिलेक्शन की है वो भी ग्राउंड पर की है और चैनल टू की जो सिलेक्शन है वो भी आपने यहाँ पर जो है वो ग्राउंड पर की है। आप सर्किट में देख चुके हैं यहाँ पर हमने input सप्लाई और आउटपुट सप्लाई के साथ अलहदा अलहदा जो है वो चैनल वन और चैनल टू की जो है वो प्रॉब्स यहाँ पर कनेक्ट की हुई हैं। अब यहाँ पर जो मैंने सिलेक्शन की है वो ग्राउंड पर की है, तो मैं एसी वेव फॉर्म को चेक करना चाहता हूँ कि किस तरह मेरे पास ये वेव फॉर्म आ रही है। तो यहाँ से अगर आप देखें एसी पर मैं इसकी सिलेक्शन कर लेता हूँ, चैनल वन की भी और चैनल टू की भी एसी की जो है ये सिलेक्शन कर देता हूँ। अब आप अगर आप देखें तो आपको सी आर ओ पर वेव फॉर्म तो बनी हुई दिखाई दे रही है, लेकिन चूँकि उसका टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा है बेटा, तो वो वेव फॉर्म हमें स्क्रीन पर पूरी दिखाई नहीं दे रही है। तो टाइम पीरियड के लिए आपने इस तरह करना है बेटा, जो टाइम पर डिवीजन की नाब है यहाँ पर उसकी जो टाइम पीरियड है उसको आपने कम करना है, यानी इसकी फ्रिक्वेंसी को ज़्यादा कर देना है। तो देखें ज़रा आपके पास बेटा ये वेवफॉर्म शो हो रही हैं। इसमें जो नीचे वेवफॉर्म है बेटा, ये आपकी जो input पावर सप्लाई है ये उसके लिए शो हो रही है, ठीक है। Input पावर सप्लाई आपके पास एसी वोल्टेजेस यहाँ पर आ रहे हैं और उसके मुताबिक बेटा आपके पास जो Half Wave Rectification है, रेक्टिफाइड आउटपुट है, वो आपके पास यहाँ पर शो हो रही है चैनल टू पर। इसमें अगर आप देखें जब पॉजिटिव हाफ साइकिल आता है तो उसके लिए डायोड फॉरवर्ड बाइस होता है, तो फॉरवर्ड बाइस में होने की वजह से आपको पॉजिटिव हाफ साइकिल तो मिल जाता है, लेकिन जब नेगेटिव हाफ साइकिल आता है, सप्लाई का नेगेटिव हाफ साइकिल आता है, तो नेगेटिव हाफ साइकिल में चूंकि डायोड रिवर्स बाइस होता है बेटा, तो इस वजह से आपको आउटपुट पर किसी किस्म की वेवफॉर्म नहीं मिलती। और यही आपके पास बेटा Half Wave Rectifier का सर्किट था, यानी एक हाफ जो है आपको मिलती है आउटपुट पर और दूसरी हाफ जो है वो आपको आउटपुट पर नहीं मिलती, और हमने ये प्रैक्टिकली प्रूफ भी कर दिया। ठीक है बेटा, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो मेरी आने वाली वीडियोस हैं उसमें मैं इंशाल्लाह आपको Full Wave Rectifier और उसकी जो टाइप्स हैं और इसके अलावा और भी जितने भी इलेक्ट्रॉनिक के सिंपल प्रोजेक्ट्स हैं वो मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो आज के लिए इतने काफ़ी है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और दुआओं में हमें याद रखिए। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम।